Neha Bhasin ने बिग बॉस मेकर्स पर उठाए सवाल। आखिरकार Neha Bhasin Bigg Boss makers के खिलाफ क्यों हुई हैं? क्या है पूरी खबर आपको मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा, स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दूं कि बेसिकली Neha Bhasin ने बिग बॉस मेकर्स के खिलाफ सवाल उठाए हैं। किस बात को लेकर? तो देवोलीना भट्टाचार्जी और अभिजीत बिचुकले के बीच जो कांड हुए थे उसको लेकर, जिस तरीके से बिग बॉस मेकर्स ने इस पूरे कांड को दिखाया है उस पर Neha Bhasin बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं है। नेहा का कहना है कि वेल, जब नेशनल टेलीविजन पर कोई मेल फीमेल से इस तरीके से किस मांग रहा हो, जब देवोलीना ऑलरेडी अनकंफर्टेबल फील कर रही हैं, ये साफ तौर पर नज़र आ रहा था। ऐसे में बिग बॉस मेकर्स ने जब इस पूरे सीन को अलग ही एंगल से दिखाया, ये बिल्कुल गलत है। हालांकि बिग बॉस जैसे शो में मैं ये एक्सपेक्ट करती हूँ कि वीकेंड के वार का इंतज़ार होता है हर किसी को, जिस दिन क्लैरिटी मिल पाए, हर एक कंक्लूजन्स निकल कर आ पाए हर एक मैटर्स को लेकर। लेकिन इस बार भी कोई इस मैटर को लेकर क्लैरिटी ना नहीं मिल पाई। बिल्कुल गलत तरीके से बिग बॉस मेकर्स ने इस पूरे कांड को दिखाया है, यानी कि इन दोनों के बीच जो इंसिडेंट हुई थी देवोलीना और अभिजीत बिचुकले के बीच में, उससे Neha Bhasin काफ़ी नाराज़ हैं। Neha Bhasin कर रही हैं देवोलीना का सपोर्ट और ये कह रही हैं कि वेल, नेशनल टेलीविज़न पर जब एक लड़की के ना का मतलब ना ही होता है, जिस तरीके से उसके साथ अभिजीत ने वेल नेशनल टेलीविज़न पर किस मांगा और उन्हें अनकंफर्टेबल फील कराने की कोशिश की, ये बिल्कुल गलत है और मैं इसके सपोर्ट में नहीं हूँ। इस वजह से बिग बॉस मेकर्स को इसके इसे क्लैरिटी के साथ दिखानी चाहिए थी। ये कोई शमिता वर्सेस तेजस्वी वाले टॉपिक्स नहीं थे जिसको इस तरीके से दिखा दिया गया। तो यहाँ पर Neha Bhasin पूरी तरीके से स्टैंड लेते हुए बिग बॉस मेकर्स के खिलाफ ये बातें कह रही हैं। Neha Bhasin का मानना है कि वेल, ये जो इंसिडेंट्स दिखाए गए, जिस एंगल से और जिस तरीके से दिखाया गया, वो बहुत गलत था। फिलहाल Neha Bhasin के रिएक्शंस पर आपके क्या हैं स्टेटमेंट्स, आप हमें बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें चैनल के साथ।